Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, girls sweater, baby sweater, cap आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने 23 के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने 9 फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। 10 नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। आप इस पैटर्न को सिर्फ स्वेटर के सेंटर में भी अप्लाई कर सकते हैं, बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। तो देखिए ये पहला फंदा छोड़ के एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात फंदे हमने एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, इस तरीके से ये सात फंदे बुन दिए। अब नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुनने, एक दो, दो फंदे उल्टे। तो देखिए ये पहला फंदा छोड़ के ये टोटल नौ फंदे हो गए। ये स्पेस देने के लिए हमारे नौ फंदे हो गए। अब धागा पीछे करेंगे, बारह फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। ये बारह फंदे हमने सीधे बुन दिए। बारह फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब नेक्स्ट हमने सात फंदों में पैटर्न डालना है, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, इस तरीके से। तो देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा आ जाएगा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए जो फंदा सीधा है उसको सीधा बुनेंगे और जो फंदा उल्टा है उसको उल्टा बुनेंगे। पहला फंदा उतार लिया, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। नेक्स्ट देखिए ये तीन फंदे सीधे दिखाई दे रहे, इनको हम सीधा ही बुनेंगे। बारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बारह फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे आएंगे, धागा पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे ही रहेगा। अब देखिए जो नेक्स्ट उल्टा फंदा है इसको सीधा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, सीधे फंदे को उल्टा बुनेंगे, उल्टे फंदे को सीधा, सीधे फंदे को उल्टा, उल्टे फंदे को सीधा, सीधे फंदे को उल्टा बुना, फिर उल्टे फंदे को सीधा। तो देखिए पहला फंदा छोड़ के इन सात फंदों को हमने एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा इस तरीके से बुना, फिर धागा अपनी साइड, फिर नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए हमने आठ फंदों को ट्विस्ट करना है, आठ फंदों को ट्विस्ट करेंगे, आगे के चार फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे हमने स्लिप किए। अब देखिए बैक साइड की तरफ से इन चार फंदों को ऐसे एक, दो, तीन, चार राइट नीडल में उठाएंगे। अब देखिए जो फंदे हमने स्लिप किए हैं इनको हम लेफ्ट नीडल में उठाएंगे आगे की साइड से। ये देखिए इस तरीके से हमने इन फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। राइट नीडल वाले फंदे भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे।
अब नेक्स्ट हमने इन फंदों को सीधा बुन लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये देखिए जो आठ फंदे हमने ट्विस्ट किए थे इनको हमने सीधा बुन दिया। अब नेक्स्ट इन चार फंदों को भी सीधा बुन देंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो फंदा उल्टा है उसको सीधा बुनेंगे और जो फंदा सीधा है उसको उल्टा बुनेंगे। लास्ट का फंदा सीधा। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए जो फंदे उल्टे होंगे उनको हम उल्टा बुनेंगे, जो फंदे सीधे होंगे उनको हम सीधा बुनेंगे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, सीधे फंदे को उल्टा बुनेंगे और उल्टे फंदे को सीधा। ये प्रोसेस हमने सात फंदों में रिपीट करना है।
ये देखिए, ये सात फंदे हमने एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा इस तरीके से बुना, धागा अपनी ही साइड रहेगा। फिर नेक्स्ट हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए हमने चार फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे। चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमने आठ फंदों को ट्विस्ट करना है। अब देखिए ये जो पीछे के चार फंदे हैं इनको आगे लाएंगे, आगे के चार फंदे हम ऐसे स्लिप कर देंगे और देखिए आगे की साइड से पीछे के चार फंदे राइट नीडल में उठाएंगे। अब देखिए जिन फंदों को हमने स्लिप किया इनको बैक साइड की तरफ से हमने लेफ्ट नीडल में उठाना है। इस तरीके से ये फंदे हमारे ट्विस्ट हो जाएंगे। अब देखिए राइट नीडल वाले फंदे भी हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन आठ फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। ये देखिए ये हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। धागा अपनी साइड, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। फिर नेक्स्ट देखिए जो फंदा सीधा है उसको उल्टा बुनेंगे, जो उल्टा फंदा है उसको सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए पैटर्न की सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए जो फंदे सीधे हैं उनको हम सीधा बुनेंगे, जो फंदे उल्टे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और रॉन्ग साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.